बढ़वा में साड़े 500 से अधिक प्राधमिक एवं माधमिक स्कूलों के 24,000 से अधिक छात्रों को मध्याहन भोजन का राशन का वित्रन किया जा रहा है। स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को सिक्षन एवं शाला प्रबंधन समिती घर घर जाकर खाद्य सामगरी का वित्रन कर रही है। 500 के लगबग प्राधमिक और माधमिक विध्याले हैं जिन में कक्षा 1 से 8 तक 24,000 से अधिक बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। इन बच्चों को प्रति दिन स्कूल में मध्यान भोजन दिया जाता है। लेकिन वर्तमान में स्कूल बंध होने की वज़ह से इन बच्चों को मध्यान भोजन नहीं मिल पा रहा है। ऐसे में सीम शिवरा सिंग चोहान ने इन सभी बच्चों को खाद सुरक्षा भत्ता देने का निर्ने लिया है। जिसके तहट प्राद्मिक स्कूल के बच्चों को 33 दिन का कुल 3300 ग्राम गेहूं अत्वा चावल वो 148 रुपे एवं माध्मिक स्कूल के बच्चों को 4 किलो 950 ग्राम अनाज वो 222 रुपे बैंक खाते में भेजे गए हैं। कोरोना वाइरस की महामारी के दर्मियान चूकि स्कूले सारी बंध हैं और स्कूलों में मद्यान बोजन बच्चों को वितरन किया जाता था। इसकूले बंध होने के कारण अभी उनको मद्यान बोजन नहीं दिया जा रहा है। इसलिए राजसासन के आदेस अनुसार उन्हें सुका खाद्यान गेहूं और चावल वित्रण किये जा रहे हैं और जो मद्यान बोजन के लिए राशी प्राप्त होती थी सिदे उनके पालकों के खाते में ये बच्चों के खाते में डाल दी गई ताकि बच्चा पोशन आहार करे और किसी दर भुका न रहे महामारी की चपेट में ना आए इसे तु पुरी बड़वा बलाक में सबी दर्ज बच्चों को लगबग 24,610 बच्चे दर्ज हैं सबी बच्चों को स्वसायता समूँ और प्रदान पाट को द्वारा क्वित्रन कारे किया जा रहे